सिक्स क्लास ये तुम्हारा थर्ड चैप्टर है the lake of the moon. Lake होती है झील, मून होता है चाँद। झील के पास चाँद, ये एक स्टोरी है, ध्यान से सुनो। Once upon a time a large herd of elephants lived in a jungle. एक समय की बात है, हर्ड क्या होता है? झुंड। एक हाथियों का झुंड जंगल में रहता था। Their king was a huge majestic tusker who loved his herd. कहता जो हाथियों का राजा था वो बहुत बड़ा था और वह अपने पूरे झुंड को बहुत ज़्यादा पसंद करता था, बहुत ज़्यादा प्यार करता था अपने फ्रेंड्स को। A severe drought hit the area. एक बार की बात है, क्या हुआ उस एरिया में, उस जगह पर सूखा पड़ गया। There was no rain for some years. कुछ साल तक वहाँ पे बिल्कुल भी बारिश नहीं हुई। All the rivers and ponds dried up. वहाँ के सारे झील और तालाब सूख गए। Birds and animals start dying of thirst. जो पक्षी थे और जानवर थे सब प्यास से मरने लगे। The wild elephant suffered to due to lack of water. जो वाइल्ड एनिमल थे वो किस चीज़ से सफ़र करने लगे? पानी के सूखे सूखे से। The the king of element The king of elephants understood that many of them would uh, die of thirst if they did not get water soon. जो उनका राजा था हाथियों का, उसने क्या बोला, अगर मेरे सारे दोस्तों को पानी नहीं मिला तो सब क्या करेंगे, मर जाएँगे बहुत जल्दी। He had to find water for his herd as quickly as possible. वह अपने सारे दोस्तों के लिए, सारे हर्ड मतलब सारे झुंड के लिए पानी ढूंढना चाहता था जितनी जल्दी हो सके। He told the elephants to go in different direction to look for water. उसने अपने हाथियों से क्या कहा, अलग अलग दिशा में जाओ और पानी ढूंढ के लाओ। ये देखो झील बनी है, साथ में चाँद। One of them found a large lake full of water in another jungle for far away. उनमें से एक एक जो हाथी था उसने बहुत दूर जंगल में एक चाँद के पास एक झील ढूंढ ली। The king was happy. राजा बहुत खुश हुआ। He ordered all the elephants to start moving toward the lake. उसने क्या बोला सभी हाथियों को कि तुम सब उस झील के पास चलो। It was beautiful lake. ये बहुत सुंदर झील है। However close to lake was a colony of rabbits. कहता है लेकिन उस झील के पास बहुत से खरगोश रहते थे। The elephants had to pass through that colony. जो सारे हाथी थे उस कॉलोनी के पास से गुजरे। Thousand of rabbits were crushed to death and thousands more were injured. कहता बहुत सारे उसमें से जो खरगोश थे मर गए, किससे, पैरों के नीचे दब के, और कितनों घायल हो गए। The rabbits were in the state of panic. जो सारे खरगोश थे बहुत डर गए। क्यों डर गए? उनको लगा अब वहाँ यहाँ से बहुत सारे हाथी जाएँगे और हम कुचले जाएँगे उनके नीचे। देर की कॉल्ड ए मीटिंग। जो खरगोश का झुंड था उसके जो राजा ने एक मीटिंग बुलाई। A herd of wild elephant is passing through our colony, he said. उसने कहा अब यहाँ से रोज बहुत बहुत हाथी यहाँ से जाएँगे और हमें दबा देंगे अपने पैर के नीचे। They have already killed thousands of us and several thousand have been injured. कहता है जब हाथी यहाँ से जाते हैं कितने हमें पैरों के नीचे दबा देते हैं और कितनों को हमें घायल कर दिया। We must take urgent Steps to prevent more that death कहता हमें कुछ स्टेप लेना चाहिए जिससे इस मौतों को रोक सके। I want all of you to think of a way to save our race. कहता हम सबों सभी को सोचना चाहिए कि इसके लिए हम क्या करें। Rabbit thought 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 means सोचना। खरगोश सोचने लगे। How could they stop the elephant? हम हाथियों को कैसे रोके? One little rabbit stood up. एक छोटा सा खरगोश खड़ा हो गया। Your majesty, he said. हाँ जी महाराज, if you send me as your messenger to the king of elephant, I may be able to find a solution. उन सभी खरगोश में से एक खरगोश खड़ा होकर क्या कहता है कि मुझे आप हाथी के राजा के पास भेजो, मैं उसके पास एक संदेश लेकर जाता हूँ। The little rabbit hurried to the spot where elephant lived. वो छोटा खरगोश हाथी राजा के पास गया, क्यों गया? मैसेज देने के लिए। He saw a group of elephants returning from the lake. देखो हाथी वापस आ रहे हैं। उसने क्या देखा कि सारे हाथी इकट्ठे होके कहाँ जा रहे हैं? झील की तरफ। Right in the middle was the king of elephant. और वहां पे कौन था उनके हाथी का राजा। To get get near to him was impossible. कहता है देखो खरगोश छोटा सा होता है, हाथी बड़ा होता है। कहता है खरगोश राजा के पास बिल्कुल नहीं जा सकता था। I will be crushed to death. अगर मैं राजा के पास गया मैं पीसा जाऊंगा। थॉट the rabbit. खरगोश ने सोचा। So he climbed up a huge rock. वो एक बड़े पत्थर पर चढ़ गया। O king of the elephant, he shouted, hear me please. छोटे खरगोश ने बोला हाथी राजा इधर देखो मेरी तरफ please. The king heard his voice and turned towards him. राजा ने उसकी आवाज सुनी और उसकी तरफ देखा। Who are you, he asked. उसने पूछा तुम कौन हो? I am a messenger, replied the rabbit. हाथी ने पूछा तुम कौन हो? खरगोश क्या कहता कि मैं मैसेंजर हूँ। मैसेंजर कौन होता है? जो संदेश देता है। मैसेंजर फ्रॉम हुम, किसकी तरफ से संदेश लेके आए हो? किसने बोला? हाथी ने पूछा खरगोश को। I am messenger from the mighty moon. मैं चांद की तरफ से संदेश लेकर आया हूँ। Really, what do you want? सचमुच तुम क्या चाहते हो? Is there a message for me from the moon? क्या मेरे लिए सच्ची मून ने कोई मैसेज भेजा? कौन कह रहा है? हाथी कह रहा है खरगोश हो। Yes yes your majesty, but you not too angry with me. हाँ हाँ मेरे मालिक, आपके लिए ही मैसेज आया है, लेकिन आप मेरे से नाराज मत होना। I am just a messenger. मैं सिर्फ एक मैसेंजर हूँ। I am just doing my duty. मैं सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ। Very well, a messenger is never punish for what he says. कहता बहुत अच्छा, मैसेंजर को कभी पनिश नहीं करेंगे हम। Say what you have come to say. कहता हाँ कहो मैसेंजर तुम क्या कहना चाहते हो। I shall not harm you. मैं तुम्हें कोई दुख नहीं दूंगा। You are just doing your duty. तुम सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहे हो। सेड the elephant king. हाथी राजा ने खरगोश से कहा। Sir the moon says, moon says sir the moon says said the little rabbit. Sir चांद ने कहा you the king of elephant have brought your herd to holy lake. चांद ने कहा है कि तुम अपने सारे हाथियों को मेरी पवित्र नदी के पास क्यों लेकर आते? You and your herd have soiled it water. तुमने सारा मेरा पानी खराब कर दिया है।
Your herd have killed thousand of तुम्हारे झुंड ने कितने सारे खरगोश को मार दिया है। You must know that rabbits are under my special protection तुम नहीं जानते ये जो सारे रैबिट है मेरे स्पेशल प्रोटेक्शन में Everyone knows that the king of rabbits lives with me तुम्हें नहीं पता सारे खरगोश मेरे पास रहते हैं। मून कह रहा है ये। I ask you to kill more any more rabbit और कोई खरगोश मारने की कोशिश मत करना। If you do not agree something bad will happen to you and your herd अगर तुम नहीं माने, तुमने ऐसा करते रहे तो तुम और तुम्हारे दोस्त मारे जाओगे। The king of elephant was shocked ये खरगोश की बात सुन के हाथी राजा बहुत घबरा गया। He looked at the little rabbit उसने छोटे रैबिट को देखा। You are right he said तुम सही बोल रहे हो। We have many we have we may have killed many rabbits on the way to lake जब हम लेक की तरफ जा रहे थे, हमने बहुत सारे खरगोश अपने पैरों के नीचे मार दिए। I shall see that you do not suffer anymore मैं ध्यान रखूँगा तुम सारे और कोई परेशानी ना हो। I shall request the moon to forgive me for my sins please छोटे खरगोश, तुम मून चाँद को बोल दो कि मेरे पापों के लिए मुझे माफ़ कर दो। Please tell me what I should do अब मुझे बताओ मैं क्या करूँ। Come with me खरगोश ने हाथी को बोला, आओ मेरे साथ। Come I shall take you to the moon मैं तुम्हें चाँद के पास ले चलता हूँ। The little rabbit took the huge elephant to the lake जो छोटा खरगोश था, वो हाथी को झील पर ले गया। There they saw that the moon reflected in the still water वहाँ उसने क्या देखा? जो मून की परछाई थी, वो कहाँ दिख रही थी? पानी के बीच में, झील के बीच में। There your majesty meet the moon said the little rabbit हाथी, खरगोश ने हाथी को बोला, देखो मून से मिलो। Let me worship the moon moon की पूजा करो, हाथी ने कहा। And dipped his trunk into the water हाथी ने मून की जैसे ही चाँद की पूजा करने के लिए अपनी सूंड पानी के बीच डाली तो क्या होता है बेटे, अगर खड़े पानी के बीच में तुम पत्थर या कोई चीज डाल दो, वो हिलने लगता है। The water got disturb पानी डिस्टर्ब हो गया and the moon in the water move to and fro और जो चाँद था पानी में, वो इधर उधर चलता हुआ दिखने लगा। असल में चाँद नहीं चल रहा था, पानी हिल रहा था। Rabbit said now the moon is angrier than ever देखो तुमसे चाँद कितना गुस्सा है। छोटे रैबिट ने हाथी को कहा Why asked the elephant king what did I do हाथी ने पूछा, क्यों? मैंने क्या किया? You touch the holy water of the lake तुमने पवित्र नदी को हाथ लगाया रिप्लाइड द रैबिट रैबिट ने बोला The elephant bowed his head हाथी ने अपना सिर झुकाया। किसके आगे झुकाया? मून के आगे। Please ask the moon to forgive me कृपया चाँद को बोलो, मुझे माफ कर दो। Never again will we touch the holy water of this lake आगे से हम कभी आपको पवित्र नदी को झील को हाथ नहीं लगाएँगे। Never again will will harm the rabbit who the moon love so so much और हम आपके खरगोश को भी कभी तंग नहीं करेंगे जो आपके पास रहते हैं। And the king and his herd went away और वो हाथी और हाथी को झुंड वहाँ से हमेशा के लिए चला गया। Soon there were rain and the elephant lived happily और बहुत जल्द वहाँ जंगल में इतनी बारिश हुई कि हर जगह पानी पानी हो गया। It did not occur to them ever that a little rabbit had fooled them कहते हाथी को पता भी नहीं चला कि उस छोटे से खरगोश ने उसको बेवकूफ बना दिया, ठीक है।